नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets। सावन का महीना शुरू हो चुका है और सावन के महीने में सिर्फ सोमवार ही नहीं बल्कि तमाम दिनों का अपना अपना महत्व है। सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित है, तो सावन के महीने का हर मंगलवार माँ मंगला गौरी यानी माँ पार्वती को समर्पित है। इस दिन आप तमाम तरह के वैवाहिक जीवन की परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए उपाय कर सकते हैं। अगर आपके वैवाहिक जीवन में समस्या है या फिर आपके विवाह जैसे कि तलाक की नौबत आ गई है या विवाह नहीं हो पा रहा है, तब मंगला गौरी यानी मंगलवार के दिन सावन के उपाय किए जाते हैं। अगर आपको कोई परेशानी है तो आप कमेंट कीजिए, हम बेशक लाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज जानते हैं कि सावन के महीने में जब भी आप शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं, आप घर में अर्पित करें या फिर पास के शिवालय में, आखिर देवों के देव महादेव का महीना सावन में कैसे दे जल की आपकी तमाम इच्छाओं को पूरी कर दें महादेव। देखिए, सबसे पहली बात तो सावन के सोमवार को, अगर सिर्फ सोमवार याद रखिएगा, थोड़ा सा शहद अगर आप शिवलिंग पर अर्पित करते हैं और फिर जल की धारा अर्पित करते हैं तो आपके कर्जों की समस्या से जल्दी से जल्दी छुटकारा मिल जाता है। तो याद रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे दर्शक कर्जों की समस्या से भी परेशान हैं, ऐसा उनका कहना है। अब हम बात करते हैं सिंपल तरीके से कैसे पूजा करें। देखिए, घर से एक लोटा जल भरकर नंगे पैर आप मंदिर तक जाइए, शिवलिंग पर जल अर्पित करें। फिर अगर आप पुरुष हैं तो साष्टांग प्रणाम करें, आप महिला हैं तो महिलाएँ साष्टांग प्रणाम नहीं करेंगी। फिर वहीं पर खड़े होकर 108 बार नमः शिवाय का जप करें और दिन में केवल फलाहार ही कीजिए। अगर आप विशेष प्रयोग करते हैं सोमवार के दिन तब, नहीं तो अन्य दिनों में आप खाना खाइए मज़े से, सिर्फ लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा वगैरह का सेवन मत कीजिएगा। और शाम के समय आप धूप दीप दिखाते ही होंगे घर में, तो यहाँ पर शाम के समय अगर आप कपूर जलाकर आरती करते हैं तो आपके लिए जीवन में कभी भी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। इस सावन के महीने में बहुत सारी परेशानियों का निवारण होता है। तो आज हम बहुत सारे दर्शकों का ये भी सवाल है, सिर्फ कर्ज ही नहीं बल्कि संतान को लेकर भी परेशानी है, संतान नहीं हो पा रहा है, क्या करें, उनके लिए खास। अगर संतान प्राप्ति में बाधा आ रही हो तब सावन के पूरे महीने आप ये प्रयोग कर सकते हैं। शिव जी के मंदिर जाइए और शिवलिंग पर घी अर्पित करें, दोनों हाथों से लगाइए, फिर जल की धारा अर्पित करें और संतान प्राप्ति की प्रार्थना करें। यकीन मानिए वंश वृद्धि होती है इस प्रयोग से। दिल से कीजिए, दिल से मांगी हुई दुआ कभी खाली नहीं जाती। अब बहुत सारे हमारे ऐसे भी दर्शक हैं जिनका कहना है कि विवाह नहीं हो पा रहा है, क्या करें। देखिए, अगर विवाह होने में बाधा आ रही हो तब सोमवार के दिन, सावन के सोमवार के दिन, याद रखिएगा मंगला गौरी की बातें हम बाद में करेंगे, लेकिन आज जान लेते हैं सोमवार के दिन कौन सा प्रयोग करें। तो सावन के इस बार पांच सोमवार है, आप पांचों सोमवार कीजिए। 108 बेलपत्र ले लें, हर बेलपत्र पर चंदन से लिखिए राम, फिर एक एक करके बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पित करें और बोलिए नमः शिवाय, नमः शिवाय, और अंत में शीघ्र विवाह होने की प्रार्थना करें। यकीन मानिए आपकी मनोकामना हाथों हाथ पूर्ण होगी। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें अर्पित करने का विधान है, लेकिन पूरे सावन सिर्फ एक लोटा जल और जल में एक बेलपत्र डालकर जरूर अर्पित करें, आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होगी। तमाम तामझाम आप नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, एक लोटा जल ले प्रेम से, उसमें बेलपत्र डालें और नंगे पैर आप मंदिर चले जाएं, जाकर अर्पित करके चले आएं। ना बदल गया जीवन तो कहना। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।